वहाँ पे सब प्राइवेट चलता है। और ये बिहार में फेल हुआ मॉडल मोदी जी अब पूरे इंडिया में लाना चाहते हैं। जय हिंद साथियों, मेरा नाम डॉक्टर संग्राम पाटील है, मैं इंग्लैंड में काम करता हूँ। साथियों, सरकार द्वारा जो बिल पारित किया गया है कृषि के संदर्भ में, उसकी सोशल मीडिया पर बहुत चर्चा चल रही है और इसी के सिलसिले में मैंने मेरी एक राय व्यक्त की थी। तो कुछ मित्रों ने मुझे प्रश्न पूछा, भाई आप इसका विरोध क्यों कर रहे हो? इस पर मेरा स्पष्टीकरण भी मांगा। होता यह है साथियों कि जब भी कोई बिल पारित होता है तो कुछ लोगों का इसको समर्थन होता है और कुछ लोग इसका विरोध करते हैं और सामान्यतः इसका कोई अध्ययन डिटेल में नहीं करता है। 99.9 प्रतिशत लोग इसकी गहराई तक नहीं जाते हैं। तो इस बिल के बारे में मैं आपको संक्षेप में अब बताऊंगा। यह बिल राज्यसभा और लोकसभा में प्रस्तुत होने के पूर्व इस पर अध्यादेश जारी किया गया था और तब इस बिल पर विवाद खड़ा हुआ तो इस बिल पर नाराजी व्यक्त करते हुए इसी सरकार के एक मंत्री ने त्यागपत्र दे दिया। यह आपने सुना ही होगा। और इस विधेयक के विरोध में कई किसान संगठन और किसान रास्ते पर उतर गए। अब यह घोषित कर दिया गया है कि यह बिल लोकसभा और राज्यसभा में पारित हुआ है, लेकिन अगर आप लोकतंत्र में भरोसा करते हो तो वास्तव में यह बिल राज्यसभा में पारित हुआ ही नहीं है। वहाँ धोखेबाजी हुई है साथियों। असल में यह ध्वनि मत से पारित हुआ है। राज्यसभा में सत्ताधारी पार्टी को बहुमत नहीं है। विरोधी अगर विरोध करते हैं, चर्चा की मांग करते हैं, न्याय तरीके से उस पर चर्चा होनी आवश्यक है साथियों, तो वह गुप्त मतदान या उचित मतदान होना चाहिए। ध्वनि मत के आधार पर उसे घोषित कर देना यह तो दबंगाई हो, हो गई। यह लोकतंत्र की राह में बहुत बड़ा अवरोध है साथियों। साथियों, अब यह बिल क्या है और यह अच्छा है या बुरा है, इस पर मैं आपको इसकी पार्श्वभूमि बताता हूँ। इसके पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैं स्वयं खेतीबाड़ी कर चुका हूँ। मैं जब छोटा था तो स्वयं मिट्टी ढीली करना या मातुम निकालना जैसे काम किया किया है मैंने। मैंने मजदूरों के साथ काफ़ी समय तक बचपन में काम किया है। मेरे पिताजी आज भी खेतीबाड़ी करते हैं। और मैं जब वयस्क होने के बाद इंग्लंड से भारत आया था छः साल के लिए, तो उस समय भी मैंने खेती में खुद काम किया था, खुद मेहनत की थी। किसान का उत्पाद साथियों जब खेत में तैयार होता है तो किसानों के सामान्यतः दो प्रकार होते हैं, एक छोटे किसान और एक मध्यम और बड़े किसान। छोटे जो किसान हैं इनका उत्पाद जैसे ही आता है उसे तुरंत बेचकर पुराने कर्ज चुकाना, नया माल खरीदना, इसके लिए प्रावधान उन्हें करना पड़ता है। अतः उसका उत्पाद कृषि उपज मंडी बाजार तक पहुँचता ही नहीं। बीच वाले साहूकार, व्यापारी या जिनसे किसान ने उधार लिया है, उन्हें वह अपना उत्पाद दे देता है और पैसे प्राप्त कर लेता है। और ये साहूकार, व्यापारी वह उत्पाद कृषि उपज मंडी में अधिक दर से बेचते हैं या दूसरे राज्यों में भी उसको बेच देते हैं, तो उनका वो बिजनेस रहता है। यह प्रणाली इस प्रकार है कि किसान अपना उत्पाद जैसे सब्जी, फल, अनाज आदि ये लेकर मंडी में जाता है। वह एक दलाल की सिस्टम होती है। वह उस उत्पाद का नीलाम वह दलाल करता है और उस समय जो दर तय होता है उसमें व्यापारियों को माल ये बेचना पड़ता है किसान को। तो किसान प्रत्यक्ष रूप से व्यापारियों से बात नहीं करता है, ये दलाल ही बात करता है। और इस सिस्टम की वजह से किसान का काफ़ी नुकसान होता है, दलाल इसमें पैसे बीच में हड़प लेता है। इसके अलावा तीसरा भी सिस्टम है जिस तरह जिससे किसान प्राइवेटली अपना उत्पाद बेच सकता है, लेकिन प्राइवेटली बेचने में उसका ही नुकसान हो जाता है, क्योंकि उसको न्यूनतम जो मूल्य होता है, जिसको एमएसपी कहते हैं, वह मिलना संभव नहीं होता है। अतः वह अपनी ज़रूरत के अनुसार उत्पाद बेचता है और व्यापारी उसका भंडारण कर कभी उत्पाद की कीमतें गिरा देते हैं। यह खुलेआम चलता है और इसको कोई रोक नहीं पाता है। किसी भी सरकार के यह कक्षा में आता है, लेकिन वह नहीं कर पाते हैं, इसमें कुछ सकारात्मक स्टेप्स नहीं ले पाते हैं। तो इस सिस्टम में जो खामियां हैं साथियों, उन्हें सुधारने की जरूरत है। दलाली सिस्टम में पारदर्शिता लाना है, यह सिस्टम किसानों के लिए लाभदायी हो, लाभकारी हो, ऐसे कुछ स्टेप्स लेना है, यह विकल्प है। और ये जो कृषि उपज मंडियां है, यहाँ के बाजारों में पारदर्शिता लाना, यंत्रणा में परिवर्तन करना, ताकि किसानों को अधिक से अधिक इसका लाभ पहुंचे। ऐसी बात नहीं है कि यह यंत्रणाएं किसानों के खिलाफ है, लेकिन इनमें जो कुछ खामियां हैं, जो भ्रष्टाचार चलता है, जो अनियमितताएं चलती है, उन पर अगर नियंत्रण कर सकते हैं तो किसानों को भी लाभ होगा, व्यापारियों के साथ वो भी पैसा कमा सकते हैं। और बाहर साहूकार व्यापारी जो माल बेचते हैं, जिस जिस क्षेत्र में किसानों का शोषण होता है इस इस व्यवहार में, इस पर भी अंकुश लगाना चाहिए। वहाँ भी न्यूनतम मूल्य उसको मिलना चाहिए किसानों को। तीसरा जो परिवर्तन किया जा सकता है वह यह है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है एमएसपी, ये केवल 23 फसलों के लिए घोषित किया जाता है, लेकिन वास्तव में यह सिर्फ दो ही फसलों के लिए दिया जाता है, लागू किया जाता है, और शेष फसलें यह एमएसपी के भी नीचे रेट में प्राइवेटली बेच दिया जाता है। तो इसमें किसान का नुकसान होता है, व्यापारी अमीर हो जाते हैं और ये लगातार ऐसे ही चल रहा है। इस बारे में सुधार लाना चाहिए और इसको सरकार ने इसको सीरियसली लेना चाहिए।
ताकि किसानों को, गरीब किसानों को इसका सीधा फ़ायदा हो, लाभ मिले। तो अब इस पर सरकार ने क्या विकल्प प्रस्तुत किया है, इस पर थोड़ी सी बात करते हैं। यह विकल्प जो है सरकार का यह है कि संपूर्ण जो अब यंत्रणा चल रही है, इसे छोड़कर, इसे अनदेखा कर नई यंत्रणा डेवलप करना, प्राइवेटाइजेशन करना। यद्यपि सरकार कह रही है कि उनका जो प्लान है वो अच्छा है, जिससे जिसमें भी न्यूनतम उसका समर्थन मूल्य रखा जाएगा, लेकिन फिर भी इसमें जो मुख्य एजेंडा है वह इसमें प्राइवेट पार्टनर्स को उतारने वाला है और कारपोरेट कंपनियों को बिना लाइसेंस, बिना परमिशन और उनको टैक्सेशन में काफ़ी सारे रिलैक्सेशन देके उनको उतारने की साजिश सरकार कर रही है। और इन लोगों को काफ़ी और सुधारणाएँ दी जाएगी। जो नियंत्रण कृषि उपज मंडी में होते हैं वह इनके लिए कम होंगे। तो इसमें ऊपरी तौर पर भले ही लोग यह लोग कह रहे हैं कि इसमें किसानों का फायदा है, किसानों को दो विकल्प है, उसमें दूरगामी प्रभाव होने वाले हैं और वो इस प्रकार होंगे कि जिसका वर्णन इनके जिस एक मंत्री ने जिसने त्यागपत्र दिया उन्हीं के शब्दों में मैं करूंगा। उन्होंने कहा है कि जैसे जियो मोबाइल वाले अंबानी जी, जो मोदी जी के मित्र है, उनकी कंपनी ने पेश किया मोबाइल, उसमें मोदी जी का भी नाम का इस्तेमाल किया गया, उनके सहकार्य से यह सब हुआ, सरकार के सहकार्य से। यह तो सभी को मालूम है अब कि मोदी जी अपने उद्यमी मित्रों के लिए कितना प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप में काम करते हैं। वो तो पाकिस्तान भी चले गए थे अदानी पावर प्रोजेक्ट के काम की वजह से, वहाँ नवाज शरीफ जी से मिले और वहाँ की बिरयानी खाई, ये आप सब जानते हो। वे ऐसे कई देशों में गए हैं, वहाँ भी वह अपने दोस्तों के प्रतिनिधि साथ में ले जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया हो या अफ्रीकी देश हो या फ्रांस का राफेल डील हो, ये सब अब खुला राज है, इसमें कोई अब सीक्रेट नहीं बचा है। अब इसमें भी इन प्राइवेट लोगों को लाभ होना चाहिए ताकि धीरे धीरे ये लोग सब, ये जो कृषि का मार्केट है ये टेक ओवर करे। जैसा जियो ने किया, फ्री मोबाइल बांटे, बाद में उन्होंने पैकेज के रेट्स बढ़ा दिए और इस दौरान बीएसएनएल को जानबूझकर अनदेखा किया, उसकी अपेक्षा की गई ताकि बीएसएनएल का पतन हो, उस, उसका दर्जा बढ़ाकर उसको यंत्रणा में सुधार लाकर, अगर बीएसएनएल को ही सुधार सकते थे तो जियो इतना बढ़ता ही नहीं था। और यही हाल मंडियों का भी होने वाला है साथियों। अब वो कह रहे हैं कि न्यूनतम समर्थन मूल्य रहेगा, मंडी रहेगी, फिर भी धीरे धीरे क्या होगा, मंडी के जो एक्सपर्ट लोग हैं उन्हें अधिक वेतन देकर बाहर लाया जाएगा, मंडी को बदनाम किया जाएगा। शुरू में प्राइवेट पार्टनर्स काफ़ी आकर्षक दिखेंगे, किसानों को सहायता करेंगे, कर्जा देंगे, फिर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग शुरू हो जाएगा और जैसे ही कृषि उपज मंडियां डूबने लगेंगी, ये प्राइवेट लोग हैं, इनका एक एकाधिकार स्थापित हो जाएगा।
और अब साहूकार और व्यापारी जिस प्रकार कम दाम में उपज खरीद लेते हैं, वैसे ही ये कॉरपोरेट कंपनियाँ खरीदना शुरू करेंगी। हालाँकि मोदी जी ने कहा है कि इन कंपनियों को भी एमएसपी रहेगा, न्यूनतम प्राइस देना पड़ेगा। लेकिन मोदी जी के टीवी पर दिए गए वक्तव्य और प्रत्यक्ष जो बिल है उसमें अंतर है साथियों। इसके कई उदाहरण मैं आपको जो भूतकाल में हुए हैं वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। मोदी जी ने नोटबंदी का जिस तरह निर्णय लिया था, उस समय उन्होंने कहा था कि मुझे पचास दिन दो, इसका फायदा नहीं हुआ, मेरी नियत में खोट लगी, इससे नुकसान हुआ, तो मुझे मार डालो, मुझे जला डालो, ये वो कहते रहते हैं। और हमने देखा नोटबंदी में क्या हुआ, ये जो गरीब किसान है, मजदूर है, मिडिल क्लास है, हम लोग सब लाइन में खड़े हो गए, हमारे हाल हुए, लोग मर गए रास्ते पर। उसी तरह जीएसटी का भी किया, इनसे कुछ हासिल नहीं हुआ, काला धन आया नहीं, लोगों के बिजनेसेस डूब गए, जीएसटी से सब बिजनेसेस जो मिडिल क्लास, मिडिल और स्मॉल बिजनेसेस है, ये सब डूब गए। साथियों, मोदी जी, अमित शाह जी टीवी पर अलग बात कहते हैं और उनके जो बिल्स होते हैं उसमें जो निर्णय होते हैं उसमें अलग बातें होती है। सी ए एन आर सी के बारे में भी उन्होंने ऐसा ही कहा था। उन्होंने जाहिर संसद में कहा था कि डिटेंशन सेंटर्स नहीं है, वो नहीं लगेंगे, और उधर नॉर्थ ईस्ट में डिटेंशन सेंटर ऑलरेडी काम करना शुरू हो चुके थे। तो ये गलतफहमी करते हैं, गुमराह कर देते हैं देशवासियों को, और उनकी एक्टिविटीज जो होती है वो अलग होती है। ऐसा एल आई सी के, रेलवे के, एयर इंडिया के बारे में भी हुआ है। वो वादा कुछ अलग उन्होंने किया था, लेकिन अब उनका प्राइवेटाइजेशन शुरू कर दिया है, ये बेचना शुरू कर दिया है। तो यही मार्केट कमेटी और मंडियों का होने वाला है साथियों। तो ये बजाय इसके कि ये मार्केट मार्केट कमेटी के जो कमियां हैं, इसके जो गैर व्यवहार है, अनियमितता है, उसमें सुधार लाकर लाए, वह उनको रिप्लेस करना चाहते हैं अपने प्राइवेट पार्टनरों से, अपने जो दोस्त है कॉरपोरेट के, अब अडानी अंबानी जैसे, उनको उनको फ़ायदा पहुंचाने के लिए। लेकिन आप अगर इन मंडियों का इतिहास देखें तो ये बड़ी फ़ायदे की रही है, खास करके पंजाब, हरियाणा और जहाँ पर खेती ज़्यादा होती है, ग्रीन बेल्ट वाले जो राज्य है, उनको फ़ायदा ही हुआ है। और मंडियाँ प्राइवेटाइज की, मंडियाँ निकाल कर उसके जगह पर प्राइवेट सिस्टम लाया। तो हमने बिहार में देखा है 2006 से वहाँ पर किसानों का जो उपज होता है उसको न्यूनतम प्राइस मिलने का जो औसत है वो काफ़ी कम हो गया है। आप पंजाब की अगर तुलना करें तो पंजाब में अगर 24 परसेंट किसानों को न्यूनतम प्राइस से नीचे दर मिलती है, रेट मिलती है, तो बिहार में 96 परसेंट किसानों को न्यूनतम प्राइस से भी नीचे दा, दाम मिलता है। तो इसकी वजह यह है कि वहाँ पे सब प्राइवेट चलता है। और ये बिहार में फेल हुआ मॉडल मोदी जी अब पूरे इंडिया में लाना चाहते हैं। साथ ही वेस्टर्न कंट्रीज में भी ये प्राइवेटाइजेशन का दौर रहा है और यहाँ पर भी किसानों को इसका काफ़ी नुकसान झेलना पड़ता है। यहाँ की सरकारें किसानों को सब्सिडी दे, देकर उसका नुकसान कम करती है और अगर सरकार यहाँ की सपोर्ट नहीं करेंगी तो यहाँ के बड़े बड़े किसान जो सौ कई सौ या हज़ारों एकड़ उनकी ज़मीन होती है, फिर भी उनको फ़ायदा नहीं मिल पाता है। तो प्राइवेटाइजेशन यह कुछ ऐसी वेल एस्टेब्लिश्ड और फ़ायदेमंद किसान के लिए सिस्टम है, ऐसा हम नहीं कह सकते हैं साथियों। अब अंत में संक्षिप्त में बात करूँगा कि इस पर इलाज क्या है, क्या ऑप्शन है। तो हमारी जो यंत्रणा है, अस्तित्व में है, उसको पूरी तरह से इग्नोर न करते हुए उसी को सशक्त किया जाए, उसको और ज़्यादा ट्रांसपेरेंट, ऑनेस्ट की जाए, जिससे किसानों का भी फायदा हो और व्यापारियों का भी फायदा हो। इसमें जो बीच में दलाली हो जाती है या मार्केट कमेटी में जो पॉलिटिशियंस होते हैं वो लोग पैसा खा जाते हैं, इसके लिए कुछ परिवर्तन लाना जरूरी है। अगर हम सिर्फ प्राइवेट पार्टनर्स में लाते हैं जो कुछ सालों में ये सब मंडियां और मार्केट कमिटीज को खा जाएंगे और उनका पूरा एकाधिकार एस्टेब्लिश हो जाएगा, तो ये किसान के हित में ही होगा यह कहना मुश्किल है। मुझे तो यह लगता है जो पूरी दुनिया का एक्सपीरियंस है और हम हमारे देश में भी जो प्राइवेटाइजेशन का एक्सपीरियंस है, इसमें किसान ये प्राइवेट लोगों के साथ ठीक से डील नहीं कर पाएंगे। और इस बिल में ऐसा भी प्रावधान है कि अगर किसानों में और इस प्राइवेट कंपनियों में कुछ वाद विवाद हो जाए, कुछ मसले हो जाए, तो उसके लिए कोर्ट में भी नहीं जा सकते हैं। तो ये भी प्राइवेट पार्टनर्स के फेवर में है, किसान के फेवर में नहीं है बिल की जो ये ये सुविधा है। तो इसके लिए जो अपोजिशन की पार्टियां है वो डिमांड कर रही है कि इस पर ओपन डिस्कशन हो, जो किसान के संगठन है, किसानों के प्रतिनिधि है, उनसे डिस्कशन होना चाहिए। इतना ही नहीं तो सरकार के पक्ष में जो गठबंधन में जो पार्टियां है उनसे भी सरकार ने बात करना चाहिए। उनके ही एक मंत्री ने अब रिजाइन कर दिया है, तो ये बात लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं है। ऐसे यूनिलैटरल डिसीजन लेके उसको थोप देना और उसको राज्यसभा में ठीक से कानूनी वोटिंग न लेके सिर्फ आवाज के माध्यम से उसको पारित कर दिया है ऐसा घोषित करना, तो हम में और रशिया या चाइना में कुछ अंतर नहीं रह जाएगा। साथियों, हमारे देश के किसानों का फायदा होना चाहिए, ना कि प्राइवेट कॉरपोरेट कंपनीज का। हम लोगों को किसानों की भलाई, देश की भलाई देखनी चाहिए, ना कि ये जो उद्योगपति है, पूंजीपति है, मोदी जी के दोस्त है, इनकी भलाई देखनी चाहिए। देश सर्वप्रथम आता है, इसके बाद में हमारे पार्टी संगठन आती है। तो साथियों, मैं आशा करता हूँ आपको ये विचार पसंद आए। अगर पसंद है तो प्लीज़ ये ज़्यादा से ज़्यादा सर्कुलेट करें। जय हिंद साथियों।